गाइस आज हम इमोजी से सब्जेक्ट के नाम क्यास करेंगे तो फटाफट से ये पहली वाली इमोजी देखिए और सब्जेक्ट के नाम क्यास कीजिए क्या आप लोगों ने एंसर दे दिया क्योंकि ये है के ये है मिस और ये है ट्री तो मिला के बन जाता है केमेस्ट्रि येस काईउवा ही केमेस्ट्रि जिसके फॉर्मूले बहुत ही टॉफ होते हैं याद करने में बहुत प्रॉबलम होती है तो चली अब ये दूसरा वाला बता दीजे और जल्दी से इसका एंसर मुझे कमेंट कर दीजे ये है इको ये बोल रहा है नो और ये है मिक्स तो मिला के बन जाता है इको नो मिक्स येस काईज आप लोगोंने कैस कर लिया था न तो मुझे वीडियो को लाइक करके बता दीजे तो गाईज अब ये थर्ड वाला अच्छे से गैस कीजे और इसका एंसर मुझे कमेंट करके बता दीजे यह है जू यह है लो और यह है जी तो मिला के बन जाता है जू लो जी येस काईज इसमें हम एनिमल्स के बारे में पढ़ते हैं अब यह वाला भी कैस करके आप लोग बता दो यह वाला तो आप लोग बता ही दोगे बच्पन से इसे आप लोग पढ़ते ही आ रहे होगे मेजोरेटी का कमेंट आ चुका है क्योंकि ये है इंग ये है ली और ये श तो मिला कि बन जाता है इंग्लिस येस का इसे प्रोनाउंस करने पे इंग्लिस आती है आप लोगों ने बता दिया था ना एंसर तो चलिए अब ये वाला भी अच्छे से गेस करके इसका एंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके बता दीजिए ये है जियो ये है कार और ये है फीस तो प्रोनाउंस होके बन जाएगा जियोग्रैफी येस गैस जियोग्रैफी आप लोगों ने इसका नाम सुना होगा ना इसमें हम लोग लैंड, सॉयल, माउंटेन, प्लैटू, एकसेक्टरा ये सब के बार में पढ़ते हैं तो चली अब ये वाला भी अच्छे से गेस करके बता दीजिए ये वाला आप लोगों को थोड़ा टफ लग रहा होगा लेकिन ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सबज है और ये है S, तो मिला के बन जाता है साइंस, येस काईज आप लोगों ने इसे गेस कर लिया था ना, अगर कर लिया था तो बहुत बढ़िया, किस-किस का साइंस फेबरेट सबजेक्ट है कमेंट करके जरूर बता ना, तो अब ये नेक्स्ट वाला भी गेस करके बता दो ये है Year और ये है S, तो मिला के बन जाता है Commerce, ये सकाईज, इसमें हम लोग एकाउंट के बार में पढ़ते हैं, तो चलो अब ये वाला भी गेस करके बता दो, ये वाला भी बहुत इजी है, ये Science सबजेक्ट का ही एक पार्ट होता है, इससे जादा मैं आपको हिंट नहीं द तो लिखाई है, ये है Law और ये है G, तो मिला के बन जाता है Biology, ये सकाईज, ये Biology, Science का ही एक पार्ट होता है, तो चलो ये वाला भी गेस करके बता दो, ये वाला भी बहुत इजी है, क्योंकि ये भी Science सबजेक्ट का ही एक पार्ट होता है, ये है P और ये है 6, तो प्रणॉंस होके बन जाता है Physics, तो गाइस अभी ये लास्ट वाला सबजेक्ट भी गेस करके बता दो, ये है बोट और ये है नी, तो प्रणॉंस होके बन जाता है बोट नी, येस कैस, इसमें हम पेड़ पॉधों के बार में पढ़ते थे, आप लोगों ने बता दिया था ना,